गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैथमेटिक्स रिद अवी गर्ग कैसे हैं स्टुडेंट्स आप सभी अच्छे हैं? गुड अच्छे ही रही है स्टुडेंट्स और पढ़ते रही है ठीक है? तो देखें स्टुडेंट्स आज हम एक और एक्जाम्पल करने वाले हैं फंक्शनल अनलाइसिस का ही यहां आपको एक रिजल्ट दिया हुआ है इसे आपको प्रूफ करके दिखाना है ठीक है? तो देखें क्या है? यहां इनर प्रड़क्ट इसस्पेस में इनर प्रोड़्क्ट इससपेस में इनर प्रोड़क्ट इससपेस क्या होता है? यह चीज़ हम पहले पढ़ चुके है यदि आपने नहीं पढ़ी है तो कोई बात नी students उस वीडियो का लिंक मैं आपको description box में डाल दूगी वहाँ से देख लीजेगा जिसमें मैं आपको बताया था inner product space के बारे में ठीक है कुछ हलका फुलके अभी भी देख लेंगे हैं अभी देखेंगे इस lecture में ठीक है बाट आपको deep में पढ़ना है तो आपको इस lecture को लेना पड़ेगा तो देखिए आपको यहाँ proof करना है norm of z minus x का square plus norm of z minus 1 का square is equal to होता है 1 by 2 norm of x minus y का square plus twice of norm of z minus 1 by 2 x plus y का square ठीक है यह आपने students करके दिखाना है proof एक चीज़ और यहाँ पर कह रहा है show that this identity can also be obtained from parallelogram equality यह result है आपका यह parallelogram equality से भी हम proof कर सकते हैं वो हम आपको दिखाएंगे इस lecture में proof करके अब parallelogram equality होती कह है तो यह भी हम पहले proof कर चुके है कोई बात नहीं आपने नहीं लिया है वो lecture इस वीडियो के description box में मिल जाएगा lecture का link आपको वहाँ से आप लोग देख लिजिएगा क्या parallelogram equality होती है ठीक है तो देखिए students हम proof शूरू करते हैं यहां हम लेके चल रहे हैं RHS part को equal लियाएंगे LHS के तो हमारा question proof हो जाएगा तो RHS क्या दिया हुआ है यह complete time आपके RHS में है लिख लिजिए 1 by 2 norm of x minus 1 का square plus twice of norm of z minus x plus y by 2 का square यही चीज़ यहां दी हुई है ठीक है हमने लिख लिया अब देखिए अब हम proof करेंगे students तो देखिए norm क्या होता है norm और inner product में मैंने आपको बताया हुआ है क्या relation होता है याद है देखिए मैंने आपको बताया था norm of x square is equal to होता है inner product of x and x के याद है यह क्या बता रहा यह आपको बता रहा inner product को यह ना की simple bracket है अच्छा तो देख लीजिए inner product हमने आपको कैसे बताया था देखो मैंने बताया था जैसे कि L आपको कोई linear space है F आपका field हो गया ठीक है जब inner product एक mapping ही होती है जो define का होती है L cross L से F में यानि कि inner product जो result आपको देगा वो क्या देगा एक scalar देगा एक field का member देगा ठीक है समझ पारे students इसलिए हम कहते है inner product हमेशा एक scalar quantity होती है जैसे X और Y का आपके inner product ले रहे है ठीक है जो भी इसकी value होगी वो एक scalar होगी क्यों हमने define यह से कर रहा है L cross L से यानि कि यह तो vector हो गए आपके L के element हो गए F में जारी है mapping यानि कि F क्या आता है field यानि कि scalar ठीक है तो यहाँ पर आपको ही चीज़ समझनी है students की inner product जो भी आती है value inner product की वो एक scalar quantity होती है clear तो सींपल ब्रेकट से भी शोप'REाथा है और इस तरह से भी हम शोग करते हैं तो देखिए studies inner product क्या घता है तो मैंने आपको एक mapping होती है जो की तीन साथिस्वाइब कर देती है तो तो हम क्या देते हैं मैपिंग knife co ci र Cayेंड होता है if and only if की x equals to be 0 होगा ठीक है second property हाती students आपकी inner product of x and y का बार बार क्या बता रहा है यहां complex conjugate को ठीक है complex conjugate क्या होता है जैसे की complex number कोई ले ली जी 2 plus 3 आयोटा तो उसका conjugate क्या होगा 2 minus 3 आयोटा ठीक है तो students यह second property में क्या होता है this is equal to inner product of y and x clear अगर यहाँ पर x और y complex number है तो अगर यहाँ पर यह complex number नहीं है ठीक है यदि x और y आपके complex है जब तो यह वाली property satisfy होनी चाहिए ठीक है अगर real हुए तो अरे real हुए तो बार का कोई मतलब भी नहीं रह जाता क्योंकि जो यह बार लगता है नहीं इसका मितलब होता है complex conjugate और conjugate हम complex number का लेते हैं ना की reals का तो real number की बात हुए तो क्या हो जाएगा inner product of x and y is equal to inner product of y and x अगर हम ले रहे हैं तो इक्वल टू होगा alpha x, z का inner product plus beta inner product of y and z यानि की कुल मुला के समझने की बात है यह जो scalar होते है ना यह भाहर आ जाते है inner product सी clear देखो एक चीज़ आपको यहां बता दू यह तीन प्रोपर्टी तो inner product की हो गी है मैंने आपको यह चीज़ और बता ही थी कि अगर second vector के साथ z यहां second vector है इसके साथ अगर कोई scalar आ रहा है तो वो भाहर कैसे आता है यहां यह वाले scalar तो direct भाहर आ गए वो भाहर कैसे आता है बाहर के साथ भाहर आता है याद है मैंने आपको बता है था alpha x, beta y का inner product जैसे हम ले रहे है तो क्या लिख सकता है आप इसको alpha as it is भाहर आ गया beta को भाहर लेना है तो beta का bar ठीक है यानि कि complex conjugate और x, y ठीक है मैंने आपको बता ही थी चीज़ याद रखेगा यह third property में नहीं है थार्ड property में सिर्फ यह ही है बट यह मैंने आपको बता दिया है पहले भी हम discuss कर चुके है समझ है inner product यानि कि तीन property satisfy करें ठीक है अब देखो आपका क्या question चल रहा था यहाँ हमने norm को formula से खोल दिया मैंने बता है norm of x square x, x यह x minus y है तो x minus y का inner product आ गया plus twice of z minus x plus y यही repeat ठीक है यही बता है भी formula अब देखिए inner product कैसे open करेंगे inner product कैसे open करेंगे यहाँ कैसे solve करेंगे students देखिए x, x यह वाली term ठीक है फिर क्या करना है minus है minus है minus आ गया ध्यान से देखिएगा x, y as it is minus है minus आ गया y, x ठीक है then minus minus plus हो जाता है और y, y समझा है next देखिए plus twice of twice of z, z ठीक है फिर minus है minus है minus है z, x plus y by 2 ठीक है minus है minus है x plus y by 2 ठीक है next minus minus plus हो गया आपका और इन दोनों का inner product यही चीज़ लिखिए ठीक है is equal to 1 by 2 x, x आपका as it is minus x, y minus y, x plus y, y as it is लिखा हुआ है हमने twice of z, z as it is आपका ठीक है students minus अब देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं जो है twice है ना इसको हम भाड ले रहे हैं ठीक है real number है तो real number मैंने देखो यहाँ क्यों बता रही है सब चीज़े real number यह सब क्यों बोल्डियू में second vector है ना यह inner product में इसके साथ जो scalar होगा वो बाहर आएगा तो बार बाहर आएगा उसका यानि कि तो का बार अरे टूटो एक real number है दो तो एक real number है इसका बार का कोई मतलब भी नहीं है इसका बार दो का बार दो ही होना है ठीक है तो इसलिए मैं यहाँ बोल लिएँ कि यह एक real number है तो यह as it is बाहर आजाएगा तो 1 by 2 आपका बाहर आगया क्या बचा z, x plus y ठीक है मैंने यहाँ इसको open कर दे students समझ आ रहा यहाँ पर यह दोनों term हमने आ लिए इसी की आई है देखो दो हमने भार ले या rough में समझ लेते है it's okay देखिए यहाँ पर हमारा क्या आएगा दो भार आएगा आपका minus as it is चली रहे क्या बचेगा z, x plus y ठीक है यहाँ पर आपके लिख सकते है minus 1 by 2 z, x अलग लगा दी इनर प्रोडेक्ट plus minus minus so minus 1 by 2 z, y ठीक है देखो यही चीज मैंने यहाँ लिखी और कुछ भी नहीं करा ठीक है इसका minus यह रहा ठीक है देखो आगे देखो minus minus 1 by 2 x, z ठीक है अब minus 1 by 2 y, z यहाँ अलग अलग कर दिया ठीक है इस टाप बचाने के लिए और कुछ भी नहीं करा नाव देखे यहाँ से दोनों 2 भार आईगे तो 2, 2 तो आपका 4 तो देखो आप नेक्स्ट कहेगा x, x आगिया ठीक है आपके वास x, y आगिया यहाँ क्या बच्चा y, x y, x y, y y, y समझ आया प्लस वालों में कोई दिक्कती नहीं होती सबों में प्लस आना है थोड़ा सा minus वाले में प्रोब्लम हो जाती है ठीक है नाओ देखिए 1 by 2 x, x आपका as it is यहाँ टम also as it is ठीक है यह दोनों टम भी as it is आपकी आचुकी है ठीक है प्लस नाओ यहाँ क्या आता है twice of z, z twice of z, z ठीक है दो को हमने अंदर भेज़ दिया ब्रेक्ट के तो यहाँ तो twice of z, z आ गया यहाँ यह वाला twice इस twice से cancel out हो गया सिर्फ क्या बच्चा z, x ऐसे यह भी cancel हो जाएगा z, y as it is यहाँ भी cancel होने के बाद x, z बच्चा है और यहाँ बच्चा y, z ठीक है यहाँ से two twos है four तो यहाँ क्या आएगा one by two ठीक है one by two x, x यहाँ भी one by two x, y one by two y, x one by two y, y clear बहुत इसी calculation है ठीके students थोड़ा सा और simplify कर लेते हैं यहाँ क्या है one by two x, x यहाँ भी one by two x, x तो complete एक हो गया one by two plus one by two तो क्या जाएगा आपके पास x, x ठीक है is equal to आपका चल रहा है x, x नाओ देखिए यहाँ पर one by two y, y है और यहाँ भी one by two y, y है तो add होके one by two plus one by two क्या बन जाता है आपका complete one तो plus y, y ठीक है अब देखिए कौन-कौन सी टम हमने यूज कर लिए यहाँ टम हो चुकी है यह टम हो चुकी है this is and this is ठीक है नाओ बच्ची आपके पास students यह वाली टम twice of z, z ठीक है ऐसे अभी लिख लेंगे देखिए पहले यहाँ cancel भी हो रहा है one by two x, y one by two x, y यह minus का है यह plus का है cancel हो गया यह वाली टम और यह वाली टम cancel हो जाती है इसी तरह से देखिए one by two y, x और one by two with minus sign y, x यह भी दोनो cancel हो गई ठीक है यह complete हो चुका है आपका यहाँ आपके पास यह तीनो टम आ चुकी है बच्ची कॉन सी यह वाली और यह चारो टम आपकी बच्ची है तो यहने हम as it is लिख लेते हैं आपके पास क्या आ जाएगा देखिए देखिए आपके पास आ जाएगा plus twice of z, z ठीक है यह वाली टम और यह चारो टम और हमें लिख ले लिए है minus z, x minus z, y minus x, z और minus y, z यहां तक हम पहुंच चुके हैं यह सब हमारी यूस आप चुकी हैं तो देखिए next step में क्या जाएगा देखिए next step में आपके जाली टम आजाएगी यह लिखी थी हमने x, x, y, y match करते जाहिए twice of z, z minus x, z यह रहा minus x, z minus z, x minus z, x minus y, z यह रहा और minus z, y यह रहा यहां तक हम पहुंच जाते हैं इसको number डाल दीजिए first equation चाहें तो इसे और solve कर लीजिए और LHS के बराबर लेए बट वह थोड़ा सा typical है तो हम ऐसा करते हैं LHS को और ले लेते हैं LHS को और थोड़ा सा solve करेंगे तो LHS आपका क्या था norm of z minus x का square plus norm of z minus y का square यही था norm open कर लीजिए क्या होगा z minus x, z minus x का inner product इसी तरह से यह भी open हो जाएगा now inner product solve करना है z, z यहां आपको क्या हैगा z, x with minus sign यह आगया minus x, z यह रहा minus minus plus x, x clear इसी तरह से यह हो जाएगा z, z यह रहा minus z, y minus यह वाला आपका आगया ठीक है z, y next क्या आएगा minus y, z यह रहा term और minus minus plus y, y तो यह क्या हो जाता है students आपको यहां पर देखिए x, x यह वाली term हमने लिख लिए y, y यानि कि हम कहां यह वाली term भी लिख चुके है ठीक है twice of z, z देखिए z, z और z, z 1 plus 1 2 twice of z, z minus आपके पास आचुका है x, z यह वाली term ठीक है minus z, x यह वाली term students clear minus y, z यह रही term and minus z, y यह रही term ठीक है side term लिख चुके है तो यह जाती है आपकी question number second अब देखिए ज़रा first equation को और second equation को क्या same है x, x y, y twice of z, z minus x, z minus z, x minus y, z and this term क्या यह दोना equal है यही चीज तो students हमने बस इस तरह से arrange कर लिए कि हमारी first equation की तरह दिखे ठीक है कुछ भी नहीं करा तो RHS और LHS बराबर आगए आपके तो यहां से proof हो जाता है आपका RHS equals to LHS यानि की this one यह आपका क्या है LHS और यह आपका क्या है students RHS complete proof हो गया समझाया बहुत इस यह कुछ भी नहीं करना इस इनर प्रोडेक्ट को अच्छे से सौल करना आना चाहिए ठीक है अब हमें यह प्रोपर्टी और प्रूफ करनी है प्रालोग्राम लो से ठीक है और इस रिजल्ट कैन बी अप्टेन फ्रॉम प्रालोग्राम रो क्यासे आएगा पहली बात तो प्रालोग्राम लो होता क्या है तो अगर आपने नहीं पढ़ाए ना कोई बात नहीं यहां हम यह वाला फॉर्मूला यूस कर लें जो प्रालोग्राम लो का होता है बट यह प्रूफ कैसे होता है तो लिंक आपको इस इकॉल टू होता है ट्राइस आउफ नां sare यह प्रालोग्राम लो काहलाता है आपका देखिए हमें क्या प्रूफ करना है यहां पर यह वाली चीजी प्रूफ करने है बट प्रालोग्राम लो से तो कैसे प्रूफ करेंगे हम यह यहां निकाल के चल रहे है norm of z minus x plus norm of z minus y का square क्या होगा ठीक है plus norm of z minus x minus norm norm of z minus x plus z minus y का square plus norm of z minus x minus z minus y हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं पेरलोग्राम लोग से देखिए x plus y की जिएगे यहां पर यह वाली term लिखी हुए complete ठीक है x minus y की जिएगे यहां पर यह वाली term लिखी हुए complete समझ पा रहे हैं x की जगे students यह आपको inner product दिया हुआ है plus की जगे plus है y की जगे यह दे दिया अब यहां क्या ना x minus y यानि कि यह वाली term with minus sign और इसका ठीक है यही चीज़ हमाने लिखी है यहां तो पैलोग्राम लोग से आप इसे क्या लिख सकते हैं twice of norm of x का square यानि कि twice of x यहां पर किसका काम कर रहा है z minus x का complete ठीक है तो यानि कि twice of norm of z minus x का square ठीक है now देखिए students क्या दिया हुआ है twice of norm of y का square तो twice of y किसका काम कर रहा है z minus y का तो twice of norm of z minus y का square clear समझ आया देखिए और देखिए students आप लोग सोच रहे होगे कि हमने यही क्यों लिए कि हमें याद करना पड़ेगा कि यही लेना है देखिए students थोड़ा सा idea लगाई है LHS में आपको क्या दिया है उसी से related हमने लिया है कुछ भी नहीं करा z minus x है z minus y है तो बस यही तो करा है z minus x और z minus y को यह तो लेके चल रहे है याद करने का कुछ भी नहीं है ठीक है ऐसे याद नहीं करना है कोशन को देखिए LHS में क्या दिया हुआ है इसको प्रूफ करना है तो इसी से related हमने लिया है z minus x और z minus y प्रस पैरलोग्राम लो का यूज और करा है क्योंकि यहाद पैरलोग्राम लो से ही प्रूफ करना चाहरे है ठीक है तो this is equal to आपको यहाँ आचुका है अब कुछ भी नहीं करना मैं सिर्फ solve करना है RHS में तो कुछ करना नहीं है as it is लिखा रहेगा ठीक है इसे solve कर लिजी LHS को देखिए z plus z twice of z minus क्या जाएगा x plus y यही चीज़ा देगी आपके पास यहाँ पर क्या जाएगा आपके पास norm of z plus z twice of z minus common ले लिया x plus y x plus y norm का square चल रहा है ठीक है plus यहाँ देखिए z minus z cancel हो चुका है और minus x plus y आएगा तो लिख लिजी यह norm of minus x plus y का square ठीक है this is equal to यह वाली term आपके as it is आईए तो देखिए क्या आज़ाएगा हम लिख देते हैं यहाँ पर देखिए यही चीज़ आई थी आपकी twice of z minus x plus y ठीक है twice of z minus x plus y का square plus minus x plus y यानिकी y minus x तो y minus x का square और lhs आपका लिख चुके है rhs as it is चल रहा है ठीक है तो देखिए यहाँ पर क्या आचुका है आपके पास यहाँ के पास आचुका है 4 क्यों इसको हमने बाहर ले लिया square है तो 2 का square 4 तो 4 आपका as it is आगया norm में क्या पच्चा z minus x plus y by 2 और norm का square ठीक है प्लस यह चीज़ समझने के थोड़ी सी कि norm of y minus x का square इसके कोल कैसे लिख दिया minus कहाँ चला गया तो देखो norm of x square is equal to होता है minus x की norm का square क्यों या तो ऐसे समझ लो minus बाहर लोगे square है plus हो जाएगा ठीक है या फिर ऐसे समझ लो students मैंने आपको एक property बताई थी norm की याद है मैंने आपको बताई थे students norm of alpha x is equal to होता है more of alpha norm of x more of alpha यहाँ alpha की जगे हम ले लेते है minus 1 तो क्या जाएगा norm of minus 1 into x this is equal to क्या होगा alpha की जगे minus 1 लिया है यहाँ क्या होगा minus 1 का more norm of x minus 1 का more more का का काम positive करना होता है तो plus 1 और यहाँ आपका norm of x as it is minus 1 को x से multiply करा तो minus x तो यहाँ पर क्या चुका है minus x की norm is equal to x की norm plus 1 है 1 को multiply करा क्या आगे norm of x तो यहाँ से समझ आया norm of x और norm of minus x equal होते है clear तो यहीं हमने इस तरह से लिखा है तो यहाँ पर minus को भार लोगे तो क्या आएगा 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 यहाँ पर minus को भार लोगे तो आपके पास क्या आएगा strength की minus यह positive हो जाएगा x minus y यही होगा ठीक है और इसका क्या है norm का square तो square से भी समझ सकते हैं और नहीं तो मैंने आपको यहाँ बता दिया है कि x minus y की norm लिखो या minus x minus y की norm लिखो आपके पास कोई फरक नहीं पड़ता है equal होता है norm में minus से कोई मतलब नहीं है क्योंकि norm हमेशा norm की property से हमें पता है कि alpha जो आता है यानि कि scalar जो होता है उसको mode लगाना होता है ठीक है और mode का मतलब भी positive करना होता है समझ आया तो बस यह चीज यहाँ समझ नहीं थी ठीक है यह आपका hesities चली रहा है तो क्या चुका है z minus x plus y by 2 का square plus 1 by 2 2 का divide करा है पूरी equation मौर कुछ भी नहीं किया यहाँ पर 2 का divide करोगे तो 2 आ गया ठीक है 2, 2 is a 4 और यहाँ 2 का divide करा तो 1 by 2 yes it is यह 2 और यह वाला 2 cancel हो जाएगा इसके 2 क्या बचेगा norm of z minus x का square प्लस norm of z minus y का square तो बस इस वाली term को इधर लिख लो is equal to इसको पहले लिख लो क्योंकि जो हमें proof करना था कुछ इसी तरह से लिखा हुआ था इसी तरह से arrangement थी अपनी terms की और यहाली term आपकी भाद में लिख दी proof हो गया parallelogram low से ज़्यादा इजी पढ़ा आई है ठीक है students तो अगर आपके exam में यह आता है तो आप कैसे भी proof इसको कर सकते है अगर वाँ specially बोलता है parallelogram low से ही करना है तो आप इसी से कीज़ेगा इसलिए मैंने आपको दौनों से यह चीज़ बता दिये तो समझ आया so thank you students मिलते हैं next lecture में कुछ और अच्छे questions की साथ theorem की साथ next lecture में जो हम theorem करने वाले हैं आप देख सकते हैं एक बरस को statement यह वाली theorem हम करने वाले है next lecture में ठीक है अच्छी theorem है काफी अच्छी properties है use करते हैं हम हर एक theorem में ठीक है तो अच्छी properties है जरूर इस lecture को ली जेगा ठीक है students so thank you bye bye मिलते हैं next lecture में